हर्याणा सरकार ने धान की जगह दूसरी फसलों को प्रोचसाहित करने की पाइलिट परियोजना शुरू की है लेकिन अपने मौजूदा धाचे में ये किसानों को घाटे का सौधा लग रहा है देखें रोतक से ये रिपोर्ट पंजाब ही नहीं हर्याणा भी गिरते भूजलिस्तर की समस्या से परिशान है प्रदेश में धान की खेती को जल दोहन की वजह मानते हुए मनोहर लाल खटर सरकार ने इसकी जगह मक्के और दलहनी फसलों को बढ़ावा देने के लिए साथ ब्लॉक में पाइलिट पर योजना शुरू की है इसके तहट किसानों को निशुल्क बीज और प्रती एकर दोहजार रुपए की आर्थिक मदद के साथ निशुल्क फसल बीमा योजना और फसलों की नियुनतम समर्थन मूले पर खरीद करने जैसी बाते शामिल है लेकिन ये बात किसानों के गले नहीं उतर रही है किसान नकेवल आर्थिक मदद को कम बता रहे है बलकि धान की तरह दूसरी फसलों को नियुनतम समर्थन मूले पर खरीद होने पर भी आशेंका जता रहे है बीते दिनों सर्सो उगाने वाले किसानों को इसे नियुनतम समर्थन मूले पर बेचने में काफी मशक्कत करनी पड़ी थी प्रदेश के सहकारिता मंत्री किसानों की आशंकाओ को शुरुआती समस्या बता रहे हैं उनकी माने तो आने वाले दिनों में इस योजना को वो जरूर अपनाएंगे एक समय था जब फसल बीमा हमें लागू किया तो विपक्स विरोध करा था विपक्स के साथ कुछ लोग विरोध करे थे आज वो ही फसल बीमा पे किसान परसन है हलाकि जानकारों ने गिरते भूजल इस्तर के लिए केवल किसानों को जिम्मेदार ठहराने पर सवाल उठाया है उनकी माने तो फसलों की विविदता लाकर पानी के खपत घटाने के साथ उद्योगों से लेकर आम घरों तक भी पानी की बरबादी रोकनी की जरूरत है हरियाना के रुहतक से दिनेश कौशिक के साथ ब्यरो रिपोर्ट सराज एक्स्प्रेस और इस खबर पर हमारे साथ जोड़ गए हैं फोन लाइन पर क्रिशी विशिशग्य देवेंदर शर्माजी देवेंदर जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका किसान बुलेटिन में तो पूरे देश में पानी को लेकर हाहा कार मचा हुआ है हम देख रहे हैं कि किस तरह से लोग परिशान है और जब बात करें खेती किसानी की तो यहां हर्याणा में जो एक पाइलेट प्रॉजेक्ट के तौर पर 7-7 ब्लॉक्स में ये योजना शुरू की गई है जिसमें कि पानी का कम दोहन हो और कोशिश की गई है कि दूसरी फसले उनको उगाने के लिए प्रोचसाहन राशी दी जा रही है और प्रती एकर 2,000 रुपे की आर्थिक मदद की बात हो रही है निशुलक बीज की लेकिन हम देख रहे हैं हमने सुना इस रिपॉर्ट में कि किस طरह से किसान की गले नहीं उतर पा रही और बौहत ही संशचे है उनके दिमाग में इस योजना को लेकर आप इसे किस तरह से देखते हैं प्रियास तो ठीक डिरेक्शन में है लेकिन जैसा आपने कहा कि यह किसानों की गले में क्यों नहीं उतर रही है मुख्य कारण यह है कि जब हम डिवर्सिफिकेशन की बात करते हैं तो हम किसान की जो जिस फसल में डिवर्सिफाई करने को उसको कहते हैं उसको हम प्रक्यूर नहीं कर पाते हैं और यह किसानों का एक्स्पीरियंस रहा है कि कोई एक शोड प्राइस पर अगर प्रक्यूर्मेंट होती है तो किसान जरूरी है कि उसकी तरफ जाएगा लेकिन इसमें एक बड़ा इंट्रेस्टिंग डिवलप्मेंट और हुई है एक कॉलंबिया इन्वर्स्टी का एक इंशिचूट है CIPT करके और उस इंशिचूट ने एक स्टेडी की है जो की मेरा माना है कि बहुत डिबेट करने की जूड था उसने कहा है पंजाब का उसने केस स्टेडी किया है एक इसमें लिया है और उसमें यह निकाला है निश्कश उनका यह है कि क्रॉप डैवर्सिफिकेशन से जो वाटर बैलेंस है ग्राउंड वाटर बैलेंस है उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा मेरा मानना है कि यह बहुत महतपूर्ण आउटकम है स्ट क्रॉप डैवर्सिफिकेशन की बात हो रही है जो हालात है उन्हें देखते हैं और यह आपने रिसर्च की बारे में बताया तो ऐसे में आपको क्या लगता है कि किया जाना चाहिए जो एज उल्ड विजड़म रही है वाटर हार्वेस्टिंग टेकनीक्स क्या उन पर जोर होना चाहिए मनरेगा के साथ साथ इसको जोड़ना चाहिए कि लोग जो है इस इस पर काम कर सके यह आपने बिल्कुल ठीक कहा कि हमने इतने सालों से जो चीज इग्नोर की है वो है ट्रडिशनल विज्डम वाटर हर्वेस्टिंग का हो वाटर कंजरवेशन का हो और यह जो इग्नोर हमने किया है उसका कारण तो यह रहा है कि हम मौडरन साइंस या मौडरन टेक्नोलोजिस्ट है वो पुरानी विज्डम को समझते नहीं है कि वो यूसफुल है लेकिन दुर्भागे यह रहा है कि ग्राउंड वाटर रीचार्ज जो है जो जिस ट्रेडिशनल विज्डम से या ट्रेडिशनल नौलेज से होता था वो आज एक तरह का खत्म हो गया है एक बहुत साल पहले सेंटर फॉर साइंस और वार्मेंट ने एक कंपेंडियम निकाला था डाइंग विज्डम में हर स्टेट का ट्रेडिशनल नौलेज ट्रेडिशनल वाटर हर्वेस्टिंग सिस्टम को डॉकुमेंट किया गया था वो आज आपको हरांगी होगी कि हमारे देश में एका तुका स्टेट में ही हम जानते हैं कि हमारे यहां ट्रेडिशनल विज्डम क्या था जो बाटर हर्वेस्टिंग के लिए बाकिके तो किसी को मालूम ही नहीं है कि हमारे यहां पर कोई traditional wisdom होता भी था और जिसके करके पानी की कभी दिक्कत आई नहीं है राजिस्तान का example लें तो राजिस्तान की बौडियां हो जिसको हम step wealth कहते हैं हमें इतिहास गवा है इसका कि राजिस्तान में भूग से मौते हुई लेकिन पानी की कमी से कभी मौते नहीं हुई चाहे वो बड़े-बड़े महायुद भी वहां पर हुए थे लेकिन उसने भी दिखा गया किलाबंदी हुई लेकिन लोग भूग से मरे प्यास से नहीं मरे लेकिन वो बॉड़ियां के स्टेट में जहां पर की इसको दुवारा रिवाइब करने के जूरत है वहां पर मैं देखता हूँ ट्रिपरिकेशन की बात होती है मैं ट्रिपरिकेशन की खिलाफ नहीं हूँ लेकिन मेरा ही कहना है कि ट्रडिशनल विज़म को हम बहुत बहुत शुक्रिया देवेन जी समय की पाबंदी है आपको रुखना चाओंगी मगर आपने बहुती मैत्मून बात कही जैसे कि हम सभी जानते हैं जल ही जीवन है और उसको संचाय करना उसको संरक्षित करना यह हम सभी को इस पर सीखना होगा और उसकी तरफ काम करना होगा